नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि सर इस गिरावट पे कौन से शेयर्स ऐसे हैं जो एकदम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देंगे, और अगर इस वीडियो का पूरा देख लेते हैं तो इसके बाद आपको विश्वास भी हो जाएगा जिस सेक्टर का सिलेक्शन किया गया है उसमें मात्र देखिएगा एक से डेढ़ महीने में तेजी देखने मिलेगी, यानी कि वन पॉइंट फाइव मंथ में पैंतालीस डेज में आपको तेजी देखने को मिलेगी। और पूरे फैक्ट एंड फिगर के साथ बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं इस गिरावट में ऐसे और सेक्टर बताए जाएं तो करना कुछ नहीं है, इस वीडियो पे एक हज़ार लाइक आने चाहिए। सिंपल से देखिएगा, अगर एक हज़ार लाइक आते हैं तो आप समझ लीजिएगा ऐसे वीडियो और देखने को मिलेंगे। दोस्तों, आप सभी को पता है कि चाइना पूरी तरीके से एग्रेशन में है, चाहे वो ताइवान हो और इंडिया को लेकर तो है ही है। आगे चल के आपको पता है उनकी जो जी डी पी ग्रोथ है वो बहुत डाउन होने वाली है, उनके यहाँ प्रॉब्लम जो है वो बढ़ने वाली है। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसको होगा? इंडिया को। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से लें, इकॉनमी के पॉइंट ऑफ व्यू से लें, तो आपको पता है सब तरीके से। तो ऐसे में क्या होता है कि जब कभी आपके हाथ से अपॉर्चुनिटी निकलती है तो आप किसी दूसरे व्यक्ति को परेशान करते हैं। तो ऐसा ही सेम देखिएगा आपको बॉर्डर चाइना और देखिएगा इंडिया में देखने को मिल रहा है, काफ़ी क्लैश हो रहे हैं, काफ़ी स्टेटमेंट आ रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। बट इसके बावजूद देखिएगा आज टेस्ट हुई है अग्नि we missile, पूरी तरीके से सक्सेसफुल लॉन्च रहा। और आपको पता है कि कितनी बड़ी बात है, ये कितनी बड़ी बात है कि इस सिनेरियो में जब जहां पे हमें पाकिस्तान से भी दिक्कतें बहुत ज़्यादा हैं, जहां पे हमें चाइना से भी दिक्कतें बहुत ज़्यादा हैं, पाकिस्तान में जी डी पी नाम की कोई चीज़ रह नहीं गई है, और चाइना में अगर आप बात करेंगे तो जी डी पी ग्रोथ बहुत सारे कोर फैक्टर वहां पे इम्पैक्ट हो चुके हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जब हमें लगातार सस्टेनेबल ग्रोथ करनी है तो हमें कोई एक ऐसा सेक्टर सेलेक्ट करना पड़ेगा जिससे हमारे पर्टिकुलर जो देखिएगा प्रॉब्लम क्रिएटर्स हैं, जो हमें प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं हमारी कंट्रीज को, तो उनको अपने आप शांति में लाया जा सके। तो वो सेक्टर होगा डिफेंस सेक्टर। आपको पता है डिफेंस सेक्टर पे बहुत तेजी से इन्वेस्टमेंट होने वाला है और आप देख रहे हैं लगातार लॉन्चेस हो रहे हैं ताकि हम अपनी पर्टिकुलर आर्मी को एडवांस इक्विपमेंट्स दे सके। और आपको पता है कि जब आप एडवांस इक्विपमेंट देते हैं तभी जाके आप एडवांस कंट्रीज से देखिएगा आ, लोहा मनवा सकते हैं। तो अब पहली तो मैंने आपको बता दी कि ये पर्टिकुलर टेंशन बनी रहेगी, ये बिल्कुल हिट करेगी डिफेंस सेक्टर को। तो डिफेंस सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो मोमेंटम देगा। अब मैं बताता हूं कि ये पैंतालीस दिन या तीस दिन में ही क्यों देगा, क्योंकि आपको पता है हमारा बजट आने वाला है। अगर आप देखेंगे और बजट में सेम सिनेरियो देखिएगा, चाइना देखिएगा संसद में बात हुई है, चाइना और इंडिया बॉर्डर की बात हुई है, सब चीज़ों की बात हुई है, आपको पता है। तो इस बार जब डिफेंस का देखिएगा बजट जो आता है वो सबसे बड़ा देखिएगा एक सेगमेंट होता है जिसपे गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर करती है। तो इस बार फिर से देखिएगा आपको एक अच्छा बड़ा बजट डिफेंस सेक्टर के लिए आता हुआ देखने को मिलेगा और आत्मनिर्भर भारत के लिए बहुत सारी स्कीम्स देखने को मिलेंगी जिसका बेनिफिट देखने को मिलेगा। क्योंकि क्लू चाइना की तरफ से भी आए, क्लू पी ओ के की तरफ से भी आए और पाकिस्तान की तरफ से भी आए। तो इन सब चीज़ों की बात होगी एक फरवरी को जब बजट आएगा। तो आप समझ सकते हैं कि जब ऐसी चीज़ें होती हैं, ये पर्टिकुलर क्लैशेस होते हैं, तो फिर किस तरीके से सरकार को डिफेंड करना पड़ता है उसे और किस तरीके से आगे चल के उस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है ताकि हम कॉन्फिडेंट हो पाए। तो डिफेंस सेक्टर में काफ़ी बड़ा पैसा देखिएगा आपको देखने को मिलेगा बजट में। और उससे पहले देखिएगा ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो जैसे ही मार्केट रिबाउंड करेगा तो डिफेंस सेक्टर में आपको तेजी देखने को मिलेगी with in forty forty five days में। अब इसमें सबसे पहले है कि सारे स्टॉक्स ही अच्छे हैं, लेकिन कुछ मैं आपको बताऊंगा और देखिए मैं आपको ये भी दिखाता हूं कि फंडामेंटल कैसे हैं। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक की बात करूंगा, ये स्टॉक भी काफ़ी गिरा हुआ स्टॉक है, आप देख सकते हैं। कंपनी डिफेंस सेक्टर में काम करती है, इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करती है, एरोस्पेस देखिएगा और बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। नाइन फैक्ट्री है इनकी। अब यही क्यों, आप देखिएगा पी मल्टीपल भी देखिएगा फेयर वैल्यूएशन पे है, बुक वैल्यू देखिएगा आप सत्रह रुपए के आसपास है, डिविडेंड यील्ड बहुत ही शानदार है और R O C R O E बहुत ही शानदार है। और आप देखेंगे कि अपने बावन वीक के हाई से काफ़ी नीचे चल रहा है, गिरावट पे अच्छी गिरावट हुई है। लेकिन बेस्ट पार्ट ये देखिए, प्रॉफिट जंप हो चुके हैं दो क्वार्टर में। दो क्वार्टर में प्रॉफिट क्या हो गए, जस्ट डबल हो गए। क्या हो गए, जस्ट डबल हो गए। तो जैसे ही देखिएगा एक दो क्वार्टर और अच्छे आएंगे, आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा। फिर अगर आप बात करेंगे डिफेंस सेक्टर के और स्टॉक्स की, तो मैंने यहाँ पे सबकी लिस्ट बता दी आपको। लाइक आप देखिएगा आप एच ए एल देख सकते हैं, चौदह का पी मल्टीपल पे मिल रहा है। ये स्टॉक आपको हज़ार रुपये पे बताया गया था, वहां से देखिएगा आपको बहुत शानदार मोमेंटम देखने को मिला है लास्ट बजट से। और अगर आप देखेंगे थर्मैक्स बहुत ही अच्छा मोमेंटम है, लेकिन महंगा स्टॉक है। अगर आप पी वैल्यूएशन पे जाते हैं, भारत डायनेमिक्स देखिएगा काफ़ी अच्छा लग रहा है, इस पर्टिकुलर जोन के कंपैरिजन में काफ़ी बेटर ऑप्शन है। तो भारत डायनेमिक्स क्या करता है ये भी देख लीजिएगा, डिफेंस के इक्विपमेंट्स बनाता है, मिसाइल्स बनाता है, जो आप देखिएगा लॉन्चेस देख रहे हैं।
और अगर आप बात करेंगे यहाँ पे इनके पर्टिकुलर मॉडल की तो आप देखेंगे R O C R O E शानदार है, बुक वैल्यू शानदार है, सत्ताईस के पी मल्टीपल पे मिल रहा है और आगे चल के ये एक हज़ार का लेवल भी तोड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे भी प्रॉफिट क्या हो गए हैं, जस्ट डबल हो चुके हैं। तो आप इन पर्टिकुलर स्टॉक्स पे फोकस कर सकते हैं इस गिरावट पे, चूंकि बजट पे ये स्टॉक बहुत अच्छी तेजी लेते हुए आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.